So hey guys, what's up and welcome back to another video guys. So guys, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि how to edit like this. So guys, ये इमेज आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आया एंड मैंने सोचा कि मैं इसका ट्यूटोरियल आपको जल्द से जल्द दे देता हूँ। सो गाइस, आज मैं फाइनली इसका ट्यूटोरियल आपके सामने लेकर आ रहा हूँ। एंड गाइस, इसके साथ ही साथ ये फोटो बनाने में मुझको तो बहुत ज़्यादा टाइम लगा था, लेकिन मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ईजी वे में ट्यूटोरियल लेकर आया हूँ ताकि आप लोग जल्द से जल्द इस इमेज को बना पाए एंड मेरे जैसा बिल्कुल सेम बना पाए। एंड गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपके साथ दो बातें शेयर करना चाहता हूँ। सबसे पहली बात, मेरे एक ब्रदर का चैनल है जिसका नेम आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। इस नेम को सर्च करने के बाद आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको गेमिंग में इंटरेस्ट है पबजी वगैरह के। एंड इस चैनल का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, तो इस चैनल को जाकर जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। यहाँ पर छह सौ सब्सक्राइबर ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं। यहाँ पर आपको वन के जल्द से जल्द कराना है, हो सके तो आज ही करा देना एंड I hope कि आप सभी लोग करा देंगे। एंड उसके साथ ही साथ मेरी दूसरी बात यह है कि अट्ठाईस दिसंबर परसों आने वाली है एंड आप सभी को मालूम है कि अट्ठाईस दिसंबर को मेरा बर्थडे आने वाला है। सो गाइस, अट्ठाईस दिसंबर को आपको करना क्या है, अट्ठाईस दिसंबर से पहले यहाँ पर आपको यूज़र नेम दिख रहा होगा स्क्रीन पर कहीं भी, तो इस यूज़र नेम को सर्च करो इंस्टाग्राम पर एंड वहाँ पर जाकर फॉलो करो। यहाँ पर टेन के थोड़े से ही रह गए हैं टेन टेन के होने में, तो वहाँ पर जाकर जल्दी जल्दी फॉलो करो एंड टेन के कराओ बर्थडे तक। एंड गाइस, अगर हो पाए तो आप ज़रूर से करा दीजिएगा। एंड अट्ठाईस दिसंबर वाले दिन आपको भर भर के विशेष करनी है। एंड गाइस, जितना हो सकेगा मैं सबकी स्टोरी बैक करूंगा एंड अपने स्टेटस पर सबकी ही स्टोरी लगाऊंगा जितना पॉसिबल हो सकेगा। सो, आप ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's do it.
So guys, हम ओपन हो चुके हैं सिंपली अपने picsart में एंड ये हमारा background and background P N G वगैरह सारे की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप इजीली वहाँ से डाउनलोड कर लेना। सो गाइस, हमने इस कटआउट को यहाँ पर ले लिया एंड लेने के बाद हमको इसको प्रॉपर एकदम अच्छे से सेट करना है। एंड गाइस, जैसे मैं सेट कर रहा हूँ इसी टाइप से आपको सेट करना है। एंड पोज आपको दिख ही रहेगा, आपको लेट कर फोटो को क्लिक कराना है एंड अपने बालों में हाथ डालना है एंड इसके बाद फोटो को क्लिक कराने के बाद ऐसा कटआउट निकाल लेना है एंड यहाँ पर आपको टेबल पर ऐसे सेट करना है। यहाँ पर जैसे ये एकदम फिक्स सेट हो जाता है तभी आपको जूम आउट करके देख लेना है कि एकदम परफेक्ट है या नहीं। उसके बाद बस आपको सिंपली राइट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप ऐड फ़ोटो में जाइए। ऐड फ़ोटो में जाने के बाद आपको एक पीएनजी मिलेगी जिसमें होगा ब्लर पार्टिकल होगा। उस पीएनजी को बस आपको यहाँ पर लेकर आना है। एंड गाइज, आपको सारे मतलब कि जितने लिंक हैं स्टॉक वगैरह जो भी चीज़ इसमें यूज़ हुई है सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ईजिली मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप डाउनलोड कर लेना। तो यहाँ पर हम सिलेक्ट करते हैं उस चीज़ को एंड सेलेक्ट करने के बाद ये रहा वो चीज़ एंड इसको हम ऐड कर लेंगे। ऐड करने के बाद जूम करके आपको यहाँ पर एकदम परफेक्ट तरीके से जैसे कि मैं कर रहा हूँ सेम इसी टाइप से आपको यहाँ पर सेट कर देना है। सेट करने के बाद हम ऐड फोटो में फिर से चलेंगे एंड ऐड फोटो में जाने के बाद अगर आप अपना लोगो यूज़ करते हैं, अपने फ़ोटो को एक ब्रांड जैसा बनाना चाहते हैं, तो मैं तो आप देखते होंगे इंस्टाग्राम पर अगर आप फॉलो करते हैं तो वहाँ पर मेरे हर फोटो में Arish the Star का एक यूनिक लोगो आपको हर फोटो में मिलता होगा। तो मैं यहाँ पर बस उसी को ब्लेंड करूँगा। तो हम यहाँ पर ही आप अपने लोगो को लगाएं तो काफ़ी ज़्यादा बेटर लगेगा। जो हमने ब्लर पार्टिकल लगाया, यहाँ पर हम अपने लोगों को लेकर आते हैं। आ, लाने के बाद ब्लेंड करेंगे स्क्रीन मोड पर, ठीक है। यहाँ से आपका ब्लैक ब्लैक बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगा। अब इसके बाद आप देख सकते हैं हमारे जो गॉगल्स हैं आ, इनका कलर है रेड, लेकिन मैंने अपने फ़ोटो में ग्रीन किया हुआ है, मैट से मैच किया, मतलब कि मैचिंग चीज़ एकदम रियलिस्टिक लगती है। तो हम इसको मैच करने के लिए सिंपली चलेंगे टूल्स में एंड टूल्स में एडजस्ट ऑप्शन के अंदर जाएंगे। एडजस्ट के अंदर जाने के बाद आपको ह्यू ऑप्शन चुनना पड़ेगा एंड ह्यू चुनने के बाद आपको ह्यू चेंज करना है एंड अपने गॉगल्स की तरफ देखना है। जैसे ही वो ग्रीन कलर में कन्वर्ट हो जाते हैं वैसे ही आपको अपने ह्यू को रोक देना है। तो आप ये देख सकते हैं ये यहाँ पर हमारा ग्रीन हो चुका। तो हम यहाँ पर इसको रोक देंगे। रोकने के बाद आप सिंपली इरेजर पर क्लिक कीजिए, क्लियर ऑल, जूम करके आ, अपने ब्रश से इसको जहाँ पर हमारा रेड रेड है उसमें हम इसको पेंट कर देंगे। जैसे ही गाइस ये पेंट हो जाता है बस आपको राइट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ब्राइटनेस में जाना है एंड ब्राइटनेस को आपको कम करना है। कम करने से क्या होगा, हमारा जो टेक्सचर है वो और भी ज़्यादा मतलब कि उभर के आएगा। उसके बाद आप सैचुरेशन को बढ़ाइएगा ताकि हमारा थोड़ा सा ग्लासी लुक आए, हमारे जो हमने अभी पेंट किया है उसमें ग्लास जैसा लुक आए एकदम। क्लैरिटी को थोड़ा सा बढ़ाइएगा एंड उसके बाद आप कर दीजिएगा राइट पर क्लिक। यहाँ पर हमारा जो विजुअल था, मतलब कि जो हमारा मैनिपुलेशन था, यहीं पर हो जाता है एंड। बस आपको ड्रॉ टूल में जाना है, थ्री डॉट्स पर जाकर इमेज को करना है सेव। अब हम चलने वाले हैं lightroom में। सो गाइज हम सिंपली ओपन हो चुके हैं lightroom एप्लीकेशन के अंदर एंड यहाँ पर हम अपने इमेज को ऐड कर रहे हैं। ऐड करने के बाद हम ऑल फोटोज़ में जाएंगे। ऑल फोटोज़ में जाने के बाद हमारा टॉप पर जो हमने अभी ऐड किया है वो इमेज यहाँ पर आ जाएगा। आने के बाद हम उस इमेज को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर लोड होने के बाद सबसे पहला ऑप्शन आपको यहाँ पर, मतलब कि सबसे पहला नहीं, जो सन बना हुआ है उस ऑप्शन में जाना है। हमको इसकी थोड़ी सी लाइटिंग एडजस्ट करना है। तो सबसे पहले हमको कॉन्ट्रास्ट ऑप्शन में थोड़ी सी छेड़छाड़ करनी है। एक्सपोजर हमारा ऑलरेडी सेट है, कॉन्ट्रास्ट को आपको थोड़ा सा इंक्रीज़ करना है एंड ज़्यादा नहीं करना। इसके बाद हाईलाइट्स को थोड़ा सा आपको कम करना है। इसके बाद शेडोज़ को भी थोड़ा सा कम करिएगा एंड इसको लिमिट मतलब कि बहुत थोड़ी ही रखना, जैसे कि मैं रख रहा हूँ सेम इसी टाइप से आपको इसकी लाइटनिंग करना है। इसके बाद सेकंड ऑप्शन पर मूव करने के बाद कलर्स में गए, मिक्स टूल में गए एंड सबसे पहले हम अपने फेस की सेचुरेशन को कम करेंगे, ल्यूमिनेंस को थोड़ा सा बढ़ाएंगे एंड इसके बाद ल्यूमिनेंस को बढ़ाने के बाद यहाँ पर आप परफेक्ट एकदम एकदम अच्छे से परफेक्ट एडजस्ट कीजिएगा इसको। एडजस्ट करने के बाद हम रेड की भी हम थोड़ी सी ल्यूमिनेंस बढ़ा लेंगे। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट कलर है वो होने वाला है ब्लू। तो हम सबसे पहले ब्लू को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद इसकी सेचुरेशन को आपको बिल्कुल कम कर देना है एंड इसके बाद आप इसको डन कर सकते हैं। डन करने के बाद सेकंड ऑप्शन में मूव करेंगे क्लैरिटी वाले। तो सबसे पहले हम इसको क्लैरिटी थोड़ी सी बढ़ाएंगे। थोड़ी सी क्लैरिटी को बढ़ाने के बाद हम चलेंगे स्प्लिट टोन में एंड इसमें हम अपने बैकग्राउंड एंड अपने इमेज को एकदम मैच करने की कोशिश करेंगे। थोड़ी सी हम येलो टोन डालने की कोशिश करेंगे। आप ऑरेंज भी बोल सकते हैं इसको, मतलब कि जहाँ पर मैं अपने सर्कल को सेट कर रहा हूँ वैसे ही आपको यहाँ पर स्प्लिट टोन सेट कर लेनी है। इसके बाद अगर आप अपने इमेज को और भी ज़्यादा एच डी में बनाना बनाना चाहते हैं तो डिटेल्स में जाइए, शार्पनिंग को ओपन कर दीजिए, हाफ रेडियस को थोड़ा सा बढ़ाइए, डिटेल ऑप्शन जितने होते हैं इसके अंदर सारे डिटेल ऑप्शन फुल कर दीजिए। तब आपका फ़ोटो अगर थोड़ा बहुत ब्लर भी होगा तब भी एच डी में हो जाएगा वो। तो ये चीज़ आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा ताकि आपका इमेज डबल एच डी हो जाए। इसके बाद बस हमारा इमेज का रीटच यहीं पर ख़त्म हो जाता है। बस आपको शेयर वाले आइकन पर क्लिक करना है एंड आपको कर देना है save to device. And guys I hope कि आपको सब कुछ एकदम आसानी से समझ में आ गया होगा। एंड गाइस इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करके जाना एंड उसके साथ ही साथ इंस्टाग्राम पर ज़रूर से फॉलो कीजिएगा एंड उस चैनल की लिंक जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दी है उसको भी फॉलो कर लीजिएगा, मतलब कि सब्सक्राइब एंड सारे स्टॉक बैकग्राउंड वगैरह सब कुछ आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। डाउनलोड कीजिए, मज़े कीजिए। मैं मिलता हूँ ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड अपना ख्याल रखना।